OJT on the job training होती है और इसे इंडस्ट्री बेस्ड लर्निंग भी कहते हैं। इसमें आपको रियल लाइफ सिनेरियो में जाना होता है इंडस्ट्री में और प्रैक्टिकली जो भी आपने सीखा है वो प्रैक्टिस करना होता है और अपनी सारी नॉलेज को इस्तेमाल करना होता है और लर्न कंटिन्यूस करना होता है और अपने आप को अपस्किल करना होता है कंटिन्यूसली सो that आप एक काबिल प्रोफेशनल बन सके। जब आप OJT पे जाते हो तो आपको काफ़ी सारी issues फेस होती है। हम बहुत खुशी खुशी जाते हैं और सोचते हैं कि पहले दिन से ही हमें सबसे ज़्यादा काम करने मिलेगा, सबसे बेस्ट काम करने मिलेगा, डायरेक्ट ऑपरेशन संभालने मिलेंगे, लेकिन ऐसा रियलिटी में होता नहीं है। पहले आपको छोटे-छोटे काम दिए जाते हैं, सीनियर और जूनियर वाला भी हिसाब होता है और वो नॉर्म है इंडस्ट्री का और आप इसे एक्सेप्ट करना चाहिए। आ, दूसरा चीज़ आपको ये भी दिखेगा कि आपको लॉन्ग वर्किंग आवर्स होता है, क्योंकि आप अभी नए नए आए हो तो सीखने के वक्त थोड़ा वक्त ज़्यादा लग जाता है। आ, तीसरा चीज़ जो आपको दिख कर आएगा कि कभी-कभी आपको छुट्टियां नहीं मिलती है because आपकी डिमांड ज़्यादा है, आप स्किल्ड पर्सन हैं और चाहती है इंडस्ट्री कि आप रहें ज़्यादा, तो वो भी एक प्रॉब्लम आता है। और चौथा आप देखेंगे कि आपको जो स्टाइपेंड मिलना चाहिए वो सिर्फ ईएमआई तक का मिल रहा है, बाकी पूरा स्टाइपेंड नहीं मिल रहा है। तो ये चार issues आपको देखने के मिलेंगे जब आप OJT पे जा रहे हो तो। लेकिन इसके साथ साथ आपको काफ़ी सारी लर्निंग भी मिलेगी और सीखने को भी मिलेगा। कई बार अच्छे लोग भी मिलेंगे, आ, कुछ लोग आपको प्रेशर देंगे, कुछ लोग आपको साथ भी देंगे, ऐसे दोनों खट्टा और मीठा चलता ही रहेगा। OJT के issues को सॉल्व करने के लिए CEDP ने एक प्लेसमेंट कंपनी रखी है जो कि प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है और ये कॉन्ट्रैक्ट्स उठाती है प्लेसमेंट की। पूरी एक फुल फ्लेज्ड कंपनी है जहाँ पर हर प्रकार के लोग हैं जो ये क्लाइंट्स के साथ डील करते हैं और टाई अप्स करते हैं, बच्चों के साथ डील करते हैं। There is अपनी खुद की टेक्नोलॉजी है, तो ये टच में रहते हैं <clears throat> और क्लाइंट से बात करते हैं और अगर आपको issues है सीनियर रिलेटेड तो वो रिजॉल्व करते हैं, मेंटली सपोर्ट करते हैं। इसके अलावा आपके वीक ऑफ्स को मैनेज करते हैं। टेक्नोलॉजी में आपको प्रमोट करते हैं कि आप टेक्नोलॉजी यूज़ करें सो that हमें वो पता चले, तो आपको कॉल्स जाते हैं। और इसके अलावा जो स्टाइपेंड वगैरह है वो आपके टाइम टू टाइम ईएमआई, कभी-कभी आपके ईएमआई कम होते हैं क्योंकि आप पूरे नहीं जाते हो, थोड़े थक जाते हो, तो ये जो ईएमआईज़ को एवरेज आउट करना जो है, एक्स्ट्रा अमाउंट्स जो इनको मिलता है एज अ प्लेसमेंट कंपनी उसमें से मैनेज करते हैं। कई बार कई क्लाइंट्स पूरे ईएमआईज नहीं देते हैं तो बाकी जो बच्चे हैं उनके ईएमआईज वो मैच करते हैं। इसके अलावा पूरी जो सपोर्ट है, ट्रैवल करके जाना, ये सारी चीज़ें हमारी प्लेसमेंट कंपनी करती है।
OJT करने का बेनिफिट ये है कि आप लाइफ में सबसे आगे रहेंगे बाकी बच्चों से, कम से कम पौने तीन साल ज़्यादा रहेंगे। प्रमोशन रिलेटेड भी आपके पास हमेशा पौने तीन साल तक ज़्यादा एक्सपीरियंस होल्डर रहोगे और ज़्यादा काबिल रहोगे बिकॉज़ स्किल्ड वे में आप ट्रेंड हुए हो। और लेटेस्ट एजुकेशन आउटकम बेस्ड जो है अपना नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से आप ट्रेंड हो, सो ये भी आपकी फैसिलिटी रहेगी। और आई थिंक आपको अपने एजुकेशन से प्राउड भी होना चाहिए बिकॉज़ आपने अपना ईएमआई खुद भरा है और हम भी बहुत प्राउड है आपके आपके एजुकेशन को लेके। और यही हम चाह रहे थे कि आप अपने पैरों पे अपने बल पे खड़े हो। This is the motive of CEDP. So all the best.